तो प्यारे साथियों, अगर आप एक बेरोजगार युवा हो, अगर आप सक्षम युवा योजना में आवेदन करना चाहते हो तो आप इसके लिए क्या कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है, इस वीडियो आपको मैं पूरी जानकारी आपको बताने वाला हूं। तो आपने वीडियो को ज़्यादा शेयर करते रहना है ताकि जितने भी हरियाणा के बेरोजगार युवा हैं उनको इस अपडेट के बारे में उनको जानकारी मिल सके। तो प्यारे साथियों, चलते हैं वीडियो पर। तो प्यारे साथियों, सक्षम युवा स्कीम, जी हाँ, तो शिक्षित युवा भत्ता एवं मानदेय योजना 2016 में चलाई गई थी प्यारे साथियों, जिससे लोकप्रिय रूप से सक्षम युवा कहा जाता है प्यारे साथियों। ठीक है दोस्तों, तो ये राज्य के पात्र स्नातकोत्तरों के लिए 1 नवंबर 2016 से शुरू की गई थी योजना प्यारे साथियों, माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल मनोहर लाल जी द्वारा प्यारे साथियों। बाद में इस योजना को धीरे धीरे पात्र विज्ञान, इंजीनियरिंग और को शामिल करने के लिए बढ़ाया गया। विज्ञान समकक्ष स्नातक, बी कॉम, बी ए गणित, बी ए कला और प्लस टू योजना है प्यारे साथियों। तो इसके तीन मुख्य जो घटक है प्यारे साथियों, ध्यान से देखना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहना प्यारे साथियों, अगर आप सक्षम युवा योजना में आप आवेदन करना चाहते हो प्यारे साथियों। ठीक है, तो इसका जो मेन पॉइंट है प्यारे साथियों, जो देख सकते हैं आप, आपको जो बेरोजगारी भत्ता है इसमें दिया जाता है प्यारे साथियों, बेरोजगारी भत्ता तीन हज़ार रुपये प्रति माह पीजीटी वालों का। जी हाँ, अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएट कर रखी है तो तीन हज़ार रुपये आपको प्रति माह भत्ता दिया जाएगा प्यारे साथियों, बेरोजगारी भत्ता सक्षम योजना के तहत। और पंद्रह सौ रुपये अगर आपने प्यारे साथियों ग्रेजुएशन कर रखी है प्यारे साथियों। ठीक दोस्तों, और अगर आपने प्लस टू कर रखी है तो आपको नौ सौ रुपये जो अलाउंस दिया जाएगा प्रति महीने प्यारे साथियों। और दूसरा पॉइंट है इसमें मानदेय पोस्ट करने के लिए, जी हाँ, तो मानदेय पोस्ट करने के लिए सौ घंटे के मानद कार्य के बदले छः हज़ार रुपये प्रति माह, अगर आपके पास काम का मैसेज आ जाता है सक्षम योजना के तहत आपको सौ घंटे के मानद कार्य के बदले छः हज़ार रुपये आपको प्रति माह आपको दिए जाएंगे प्यारे साथियों। ठीक है दोस्तों, इसमें स्नातक, ग्रेजुएशन, पीजीटी, प्लस टू वाले जितने भी सक्षम युवा साथी उनके अगर आपके पास काम का मैसेज आ जाता है सौ घंटे का अगर आपने काम कर लिया होता है तो आपको छः हज़ार रुपये मानदेय दिया जाता है प्यारे साथियों योजना के तहत। ठीक दोस्तों, इसके बाद जो थर्ड पॉइंट है कौशल प्रशिक्षण, आपको कौशल प्रशिक्षण भी दिया जाता है प्यारे साथियों। ठीक दोस्तों, तो योजना के मुख्य विशेषताएं प्यारे साथियों इस प्रकार हैं। ठीक दोस्तों, तो सबसे पहली जो एलिजिबिलिटी है प्यारे साथियों ये है, देख देख लेना आप। आवेदक हरियाणा का मूल निवासी होना चाहिए, आवेदक को संबंधित के लाइव रजिस्टर में पंजीकृत होना चाहिए। जी हाँ, रोजगार कार्यालय यदि पहले से पंजीकृत नहीं है तो प्लस टू, ग्रेजुएशन और पीजीटी। ठीक दोस्तों, तो स्नातक योग्यताधारी आवेदक एक साथ पंजीकरण करा सकते हैं प्यारे साथियों। ठीक दोस्तों, आपने प्यारे साथियों रोजगार कार्यालय में नाम दर्ज करवा लेना है प्यारे साथियों। अगर आपने प्लस टू कर रखी है तो उसमें प्लस टू तक की क्वालिफिकेशन उसमें ऐड करवा लेनी है। अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखी है रेगुलर से तो आपने वो क्वालिफिकेशन उसमें अटैच करवा लेनी है प्यारे साथियों। ठीक दोस्तों, अगर आपने पीजीटी कर रखी है तो वो भी इसमें क्वालिफिकेशन आपने ऐड करवा लेनी है प्यारे साथियों। ठीक दोस्तों, तो आपका जो लाइव पंजीकरण होना चाहिए प्यारे साथियों, लाइव स्टेटस होना चाहिए, तभी आप इस योजना में आप आवेदन कर पाएंगे प्यारे साथियों। ठीक दोस्तों, तो ये ऑफिशियल वेबसाइट है प्यारे साथियों, इस पर आपने रोजगार कार्यालय में नाम दर्ज करवाना है। ठीक दोस्तों, रोजगार कार्यालय में नाम दर्ज करवाने के बाद आपने सक्षम युवा योजना में आपने आवेदन करना है। इसके बाद जो थर्ड पॉइंट है, पात्र स्नातकोत्तर स्नातक डिग्री केवल प्राप्त की जानी चाहिए। तो पंजाबी विश्वविद्यालय पटियाला और किसी भी मान्यता प्राप्त नियमित पाठ्यक्रम के माध्यम से यूटी चंडीगढ़ या एनसीटी दिल्ली या हरियाणा में विश्वविद्यालय वे आवेदक जो पात्राचार पाठ्यक्रमों के माध्यम से अपनी योग्य डिग्री प्राप्त की है और रहे हैं, योजना के तहत लाभ लेने वालों को भी लाभ मिलता रहेगा प्यारे साथियों। ठीक है दोस्तों, ये मेन पॉइंट है, ध्यान से देख लेना, ठीक है। इसके बाद जो प्यारे साथियों चौथा पॉइंट है, ये आप देख सकते हैं, आवेदक को किसी भी संस्थान से नियमित छात्र के रूप में प्लस टू परीक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए। मान्यता प्राप्त विद्यालय हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड भिवानी से संबद्ध central board of school education CBSE Delhi और भारतीय प्रमाण पत्र माध्यमिक शिक्षा आईसीएसई बोर्ड दिल्ली हरियाणा और यूटी में स्थित केवल चंडीगढ़। तो आपकी प्यारे साथियों रेगुलर से पढ़ाई होनी चाहिए। अगर आपने रेगुलर से स्टडी कर रखी है बारहवीं ग्रेजुएशन और पीजीटी, तभी आप इस योजना के लिए पात्र हो प्यारे साथियों। ठीक दोस्तों, इसके बाद जो फाइव पॉइंट है इसमें बता रखा है, आवेदक की आयु प्लस टू के लिए अठारह से पैंतीस वर्ष और प्यारे साथियों ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए इक्कीस से पैंतीस वर्ष आपकी होनी चाहिए प्यारे साथियों एज, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट है प्यारे साथियों, ये आप देख सकते हैं, आवेदक को पत्राचार के माध्यम से प्लस टू परीक्षा उत्तीर्ण नहीं होनी चाहिए, ठीक दोस्तों। और नेशनल ओपन से प्यारे साथियों इसमें बता रखा है, आवेदक को पत्राचार के माध्यम से प्लस टू परीक्षा उत्तीर्ण नहीं होनी चाहिए और नेशनल ओपन स्कूल से, ठीक है। इसके बाद अगला पॉइंट है, सातवां पॉइंट है, आवेदक को पूर्णकालिक पाठ्यक्रम के तहत नियमित छात्र छात्र है जो नहीं होना चाहिए प्यारे साथियों, ठीक दोस्तों। आगे पढ़ाई प्यारे साथियों नियमित छात्र नहीं होना चाहिए, इसमें सब सब बता रखा है, ठीक दोस्तों। अगर इसके बाद प्यारे साथियों आठवां पॉइंट है, आवेदक सरकारी सेवा से बर्खास्त कर्मचारी नहीं होना चाहिए, ठीक है, ये मेन पॉइंट है। इसके बाद नौवां पॉइंट है, आवेदक सार्वजनिक निजी जैसे किसी भी प्रकार के रोजगार में नहीं होना चाहिए, क्षेत्र अर्ध सरकारी व स्वरोजगार, ठीक है। इसके बाद दसवां पॉइंट है प्यारे साथियों, आवेदक की वार्षिक पारिवारिक आय तीन लाख रुपए से अधिक नहीं होनी चाहिए प्यारे साथियों, आपकी तीन लाख रुपए से ज़्यादा इनकम नहीं होनी चाहिए प्यारे साथियों, ठीक दोस्तों। अगर आपकी तीन लाख से ज़्यादा इनकम है तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हो प्यारे साथियों सक्षम युवा योजना में, इसमें साफ साफ बता रखा है, ठीक है। तो इसके बाद ग्यारहवा पॉइंट है प्यारे साथियों, मानदेय का भुगतान अधिकतम तीन वर्ष छत्तीस माह की अवधि के लिए किया जाएगा या पैंतीस वर्ष की आयु जो भी पहले हो, तीन वर्ष छत्तीस माह की अवधि होगी। मानदेय असाइनमेंट के आवंटन की तिथि से प्रारंभ और आयु तैंतीस पैंतीस वर्ष पैंतीस वर्ष पूरे होने की सटीक तारीख होगी, ठीक है। इसके बाद अगला पॉइंट है, योजना के इस घटक के लिए पंजीकरण डिजिटल रूप से ऑनलाइन होगा। इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आप सक्षम युवा योजना में आप आवेदन कर पाएंगे। प्यारे साथियों, अगर आपने रोजगार कार्यालय में नाम दर्ज करवा लिया है, कार्यालय में दर्ज करवाने के बाद आपने इस सक्षम युवा योजना में आपने आवेदन कर लेना है प्यारे साथियों। ठीक है दोस्तों, तो क्या कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया था मैंने आपको पूरी जानकारी आपको बता दी है। बाकी अगर कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं आप कमेंट के जरिए जरूर पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।